महाराष्ट्र में प्याज के दाम ने रिकॉर्ड बनाना शुरू कर दिया। इस रबी सीजन में पहली बार राज्य की किसी मंडी में प्याज का दाम चार हजार रुपये प्रति क्विंटल के पार चला गया है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड से मिली जानकारी के अनुसार सोलापुर मंडी, जो अपने सबसे कम न्यूनतम दाम की वजह से जानी जाती है, वहां 10 जून को रिकॉर्ड 19,542 क्विंटल प्याज की आवक के बावजूद थोक दाम 4,100 रुपये क्विंटल तक पहुंच गया। यहां आमतौर पर न्यूनतम दाम 100 रुपये क्विंटल हुआ करता था, जो बढ़कर 500 और औसत दाम 2500 रुपये तक पहुंच गया है। राज्य की अधिकांश मंडियों में प्याज का अधिकतम दाम 3000 से 3500 रुपये प्रति क्विंटल तक चल रहा है, जिससे किसान खुश हैं। बस उन्हें डर है कि कहीं सरकार अब export बैन न करे। जिन मंडियों में इस समय तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल से ज्यादा थोक दाम चल रहा है, उनमें कोल्हापुर, अकोला, मंचर, जुन्नर, खरड़, बारामती, पुणे, वाई, मंगलवेरा, कल्याण और नागपुर शामिल हैं। कई मंडियों में न्यूनतम दाम भी 2000 से 2800 रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है। केंद्र सरकार द्वारा प्याज की निर्यात बंदी का फैसला वापस लेने के बाद दाम बढ़ रहे हैं और इससे किसानों को राहत मिली है। बाजार के जानकारों का कहना है, इस साल प्याज का उत्पादन कम हुआ है, इसलिए अभी कुछ महीने इसका दाम 2000 से 3000 रुपये क्विंटल तक बना रह सकता है। प्याज के दाम को घटाने के लिए केंद्र सरकार ने अगस्त 2023 से ही कोशिश शुरू कर दी थी। पहले प्याज पर 40 प्रतिशत export ड्यूटी लगाई, फिर 800 डॉलर प्रति टन का न्यूनतम निर्यात मूल्य लगाया। दाम इस पर भी कम नहीं हुआ तो 7 दिसंबर 2023 को निर्यात बंदी कर दी। इसकी वजह से किसानों को लाखों का नुकसान है और उन्होंने बीजेपी को लोकसभा चुनाव में नुकसान करने का ऐलान कर दिया। तब जाकर पाँच महीने बाद 4 मई को केंद्र ने निर्यात बंदी खत्म की। इसके बाद से दाम बढ़ने लगा और किसानों को राहत मिल गई।